रिमझिम बरसती बारिश हो और इस रिमझिम बरसती बारिश में क्रिस्पी और टेस्टी गर्मा गर्म भुट्टे के पकौड़े खाने को मिल जाए तो फिर क्या बात है। आज की रेसिपी में हम आपके लिए लेके आए हैं बहुत ही कम सामान में आसान तरीके से बने भुट्टे के गर्मा गर्म पकौड़े बनाने की रेसिपी। फ्रेंड्स, यदि आप लोगों को हमारी भुट्टे के पकौड़े बनाने की रेसिपी पसंद आए तो आप लोग हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अब हम फटाफट से देख लेते हैं क्रिस्पी और टेस्टी भुट्टे के पकौड़े बहुत कम सामान में आसान तरीके से कैसे बनाते हैं।
हेलो एवरीवन, मैं Kimi Rathore, आज की बेस्ट रेसिपी में आपका स्वागत है। आज की रेसिपी में हम बनाएँगे भुट्टे के पकौड़े। भुट्टे के पकौड़े बनाने के लिए हमने तीन देसी भुट्टे लिए हैं। सबसे पहले हम भुट्टे के दाने निकाल लेंगे। इसे इस तरह से दो भागों में तोड़ लेंगे।
मकई के भुट्टे को इस तरह से दो भागों में तोड़ लेने से इसके दाने आसानी से निकल जाएँगे। सारे दाने एक बाउल में इकट्ठा कर लेंगे। फ्रेंड्स, आप लोगों ने भुट्टे के पकौड़े कई तरह से बनाकर खाए होंगे, बट एक बार हमारे तरीके से भी पकौड़े बनाकर टेस्ट करिएगा, ये आप लोगों को भी बहुत पसंद आएँगे।
हमने भुट्टे के सारे दाने निकाल लिए हैं। भुट्टे के पकौड़े बनाने के लिए और हमने सामान ऐड किया है। एक कटोरी बेसन, दो बारीक कट किए हुए प्याज, तीन से चार कट की हुई हरी मिर्च, थोड़े छिले हुए लहसुन, थोड़ा छीलकर कट किया हुआ अदरक और एक कटोरी कट की हुई हरी धनिया। इस तरह से हमने देसी भुट्टे के पकौड़े बनाने की सामग्री तैयार कर ली है। जरूरत पड़ने पर बाकी सामान हम बाद में ऐड करेंगे। भुट्टे के पकौड़े बनाने के लिए आप लोग अपनी पसंद की और अपने हिसाब से भी सामग्री ले सकते हो। सबसे पहले हम सारे भुट्टे के दाने को मिक्सी में दरदरा पीस लेंगे।
मकई को पीसने से पहले इसे एक बार अच्छे से साफ कर ले ताकि इसमें रेशे वगैरह हो तो निकल जाए।
अब हम इनको 15 से 20 सेकंड के लिए मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे। इस तरह से हमने इसे मिक्सर में ग्राइंड कर लिया है। भुट्टे का पेस्ट ज़्यादा मोटा भी नहीं है और ज़्यादा बारीक भी नहीं है, मीडियम है। अब हम सारे पेस्ट को बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब हम इसमें बेसन ऐड कर देंगे, प्याज, हरी मिर्च, लहसुन, अदरक। हमें भुट्टे के पकौड़े में कट किए हुए अदरक और लहसुन का टेस्ट अच्छा लगता है, इसलिए हमने इसमें कट करके ऐड किए हैं। यदि आप लोगों को अदरक और लहसुन भुट्टे के पकौड़े में नहीं ऐड करना हो तो आप लोग इसे स्किप भी कर सकते हो। एक टीस्पून जीरा ऐड कर देंगे, हाफ टी स्पून अजवाइन। भुट्टे के पकौड़े में अजवाइन ऐड कर देने से पेट का डाइजेशन अच्छा रहता है। अपने स्वाद अनुसार नमक।
एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर, थोड़ा गरम मसाला। अब हम इसमें हाफ़ टी स्पून अमचूर पाउडर ऐड कर देंगे। यदि आप लोगों के पास अमचूर पाउडर अवेलेबल नहीं हो तो आप लोग अमचूर पाउडर की जगह आधा नींबू का रस भी निचोड़ कर ऐड कर सकते हो। अब इसमें बारीक कट किया हुआ हरा धनिया ऐड कर देंगे। धनिया पत्ती को कट करने से पहले हमने साफ़ पानी से अच्छे से वॉश कर लिया था। थोड़ा हींग पाउडर ऐड कर देंगे। सारे मसाले को भुट्टे के पेस्ट में अच्छे से मिला लेंगे। पकौड़ों को स्पाइसी बनाने के लिए और हम इसमें हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। और इसमें एक पिंच बेकिंग सोडा ऐड कर देंगे। इनको भी अच्छे से मिला लेंगे। हमने सारे मसाले को भुट्टे के पेस्ट में अच्छे से मिला लिया है। अब हम इसे 10 मिनट के लिए ढककर रख देंगे। हमने भुट्टे के पकोड़े बनाने के घोल को मिक्स करने के बाद 10 मिनट के लिए ढककर रख दिया था। अब हम इसे देखते हैं। भुट्टे के घोल को 10 मिनट ढककर रखने के बाद ये सॉफ्ट हो गया है और अच्छे से फूल भी गया है। अब हम इसे एक बार फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने पकोड़े के घोल को फिर से अच्छे से एक बार मिला लिया है। हमने पकोड़े के घोल बनाने के लिए पानी का यूज़ नहीं किया है, बिना पानी के ही घोल तैयार किया है। ताजे भुट्टे और प्याज की वजह से भुट्टे का घोल अपने आप ही सॉफ्ट हो गया है, इसलिए हमें इसमें पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। भुट्टे के पकोड़े का घोल तैयार करते समय यदि आप लोगों को लगे कि भुट्टे का घोल ज़्यादा कड़क है तो आप लोग एक से दो चम्मच पानी ऐड कर सकते हो। भुट्टे के पकोड़े बनाने के लिए यदि हम इस तरह से भुट्टे का घोल तैयार करेंगे तो हमारे भुट्टे के पकोड़े क्रिस्पी बनेंगे। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। पकोड़े को फ्राई करेंगे। पकोड़े फ्राई करने के लिए हमने गैस ऑन कर दिया है। अब हम कढ़ाई में पकोड़े फ्राई करने के हिसाब से ऑयल ऐड कर देंगे। गैस की आंच तेज रखेंगे और ऑयल को गर्म होने देंगे। हमें तेज आंच पर ऑयल को गर्म करते हुए तीन से चार मिनट हो गए हैं। ऑयल गर्म हो गया है। इसमें हल्का हल्का धुआँ भी निकल रहा है। अब हम इस तरह से छोटी छोटी लोई बनाकर पकौड़े फ्राई करेंगे। हल्के हाथ से लोई को ऑयल में ऐड कर देंगे।
पकोड़े हम अपने हिसाब से छोटे बड़े बना सकते हैं। गैस की आंच मीडियम रखेंगे और थोड़ी देर फ्राई होने के बाद हम पकोड़े को हल्के हाथ से पलटा देंगे। पकोड़े फ्राई होने के बाद हल्के गोल्डन ब्राउन रंग के नहीं हो जाते, तब तक हम इन्हें लगातार चलाते हुए फ्राई करेंगे। हमें सारे पकोड़े फ्राई होने तक गैस की आंच मीडियम रखना है। यदि हम तेज आंच पर पकौड़ों को फ्राई करेंगे तो ये ऊपर से जल जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। यदि हमें लगे कि ऑयल ठंडा हो रहा है, उस समय हम थोड़ी देर के लिए गैस की आंच तेज कर देंगे। हमें मीडियम आंच पर पकोड़े को फ्राई करते हुए छः से सात मिनट हो गए हैं। पकोड़े हल्के गोल्डन ब्राउन रंग के हो गए हैं और ये क्रिस्पी भी हो गए हैं और अच्छे से फ्राई भी हो गए हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे।
पकोड़े की आवाज़ से ही पता चल रहा है कि हमारे पकोड़े कितने क्रिस्पी बने हैं।
इस तरह से छन्नी को हल्के हाथ से झटक कर ऑयल निथार लेंगे। इसी तरह से सारे पकोड़े फ्राई करेंगे। इस तरह से हमने सारे पकोड़े फ्राई कर लिए हैं। अब हम गैस को बंद कर देंगे। पकोड़े फ्राई करने के बाद कढ़ाई में जो ऑयल बचा है, इसका यूज़ हम नेक्स्ट टाइम जब भी कुछ फ्राई करें उसमें यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से देसी भुट्टे के क्रिस्पी और टेस्टी पकोड़े बनकर तैयार है। हम भुट्टे के पकोड़े को टोमेटो सॉस के साथ सर्व करेंगे।
फ्रेंड्स, यदि आप लोगों को हमारे भुट्टे के पकौड़े बनाने की रेसिपी पसंद आए तो आप लोग हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, ताकि हम आप लोगों के लिए हर रोज़ नई नई रेसिपीज़ लाते रहें। कल फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।